हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपका मेंटोर Arjun Dua। आपका मेरे चैनल NCERT MATH GURU पर स्वागत है। आज हम स्टार्ट करेंगे business mathematics में 5.9 एक्सरसाइज। इसमें मैं आपको सबसे पहले दिखाऊंगा कि हम derivative हाई ऑर्डर का किस तरह से कर सकते हैं, यानी कि जो हम नॉर्मली derivative करते हैं उसमें कई बार हमें कह दिया जाता है कि आपको दोबारा derivative करना है, इसके बाद तीन बार derivative करना है। तो देखिए वो किस तरह से करेंगे। मान लीजिए सबसे पहले एक इसका बेसिक देखते हैं कि इसको रिप्रेजेंट किस तरह से करेंगे। नॉर्मली अगर हम y का derivative करते हैं x के रिस्पेक्ट में, यानी कि हमें एक फंक्शन गिवन होता है y equal to f x, तो यहाँ पर हम derivative करते हैं तो किस तरह से फर्स्ट ऑर्डर का करेंगे, यानी कि जो हम नॉर्मली derivative करते हैं इसको हम लिखते हैं d y upon d x. इसी तरह से यहाँ पर फिर हम क्या लिखते हैं एफ डैश एक्स, यानी कि हम यहाँ पर क्या लिखेंगे एफ डैश एक्स, यानी कि जो भी फंक्शन होगा उसका derivative. इसको हम इस डैश से दिखा रहे हैं। इसी तरह से देखिए अगर हमें सेकंड ऑर्डर का derivative करना फाइंड हो जाए तो किस तरह से होगा, हम उसमें लिखेंगे डी टू, यहाँ पे टू रहेगा और इस तरह यहाँ पे वाई हो जाएगा और यहाँ पर डी एक्स हमारे पास टू हो जाएगा, यानी कि हमें ये derivative फाइंड करना होगा सेकंड ऑर्डर पे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे एफ डबल डैश एक्स करेंगे। इसी तरह से मान लीजिए थ्री ऑर्डर का आ जाए तो हम क्या करेंगे, थ्री ऑर्डर के लिए, थ्री ऑर्डर के लिए हम लिखेंगे डी थ्री वाई अपॉन में डी एक्स की पावर थ्री बन जाएगी इस तरह से। फिर यहाँ पर हम क्या करेंगे एफ ट्रिपल डैश दिखा देंगे, यानी कि थ्री बार derivative हो रहा है तो इस तरह से। अभी हम एक इसका Example भी देखेंगे, यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ कि किस तरह से हम उसको रिप्रेजेंट करेंगे। तो मान लीजिए जैसे अगर हमारे पास फोर आएगा तो हम यहाँ पे फोर करेंगे, इसी तरह से फाइव आ गया तो फाइव हो जाएगा। इस तरह से हमारे पास derivative के लिए बन जाएगा डी की पावर एन इंटू वाई, यानी कि derivative है वाई का। इस तरह से यहाँ पर हमारे पास डी एक्स की पावर एन बन जाएगा और यहाँ पर इसी तरह से हमारे पास एफ की पावर एन एक्स बन जाएगी। तो यहाँ पर इस तरह से ये derivative होगा। तो देखिए फर्स्ट Example करते हैं, फिर हम अपने सम स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास फर्स्ट Example है। Example देखिए हमारे पास फर्स्ट गिवन है ए एक्स क्यूब, हमारे पास फंक्शन है ए एक्स क्यूब, तो हमने वही लिखा देखिए a x cube plus b x square plus plus c x plus d. तो अगर हमें फर्स्ट ऑर्डर का derivative करना है, आप ही, आपको मैं इसी के अंदर आपको थ्री और फोर का भी दिखा दूंगा किस तरह से रहेगा। सबसे पहले फर्स्ट का देखते हैं कि फर्स्ट हमारे पास क्या आ जाएगा। फर्स्ट derivative करेंगे तो हम इसको y के इक्वल लेकर चलते हैं, तो y का derivative d y upon d x यही होगा। और फिर हम करेंगे derivative, a कांस्टेंट है तो a as it is, power आगे पावर कम करेंगे एक्स क्यूब में तो थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा। इसी तरह से बी एक्स स्क्वायर का बी कांस्टेंट है, एक्स स्क्वायर का derivative पावर आगे पावर कम करेंगे इस तरह बन जाएगा। और सी एक्स का derivative सी, डी का derivative जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा क्या होगा, derivative फर्स्ट ऑर्डर का होगा। यहाँ पे हम नॉर्मली कर लेते हैं। अब देखिए सेकंड ऑर्डर का derivative किस तरह से होगा। यहाँ पे हम डी टू अपॉन में देखिए डी एक्स स्क्वायर लिखेंगे, तो हम ये किस तरह से फाइंड करेंगे, तो देखिए इसको हम फाइंड करेंगे, जो आपके पास थ्री ए है उसको तो हम लिखेंगे एज इट इज़, तो हमने लिखा देखिए three a as it is, x square का derivative टू एक्स हो जाएगा, पावर आगे पावर कम। फिर इसी तरह से टू बी कॉन्स्टेंट है एज इट इज़, एक्स का derivative वन, सी का derivative ज़ीरो हो जाएगा। तो ये यहाँ पे इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो रिजल्ट बन जाएगा six a x plus two b, हमारे पास ये रिजल्ट बन गया। अब इसी में देखिए थ्री ऑर्डर का करना हो जाए तो यहाँ पर कई बार हमें थ्री ऑर्डर में भी दे देते हैं, तो उसको देखिए किस तरह से करेंगे। तो थ्री आ जाएगा इस तरह से हमारे पास, और यहाँ पर हमारे पास डी एक्स की पावर थ्री बन जाएगी। तो ये देखिए इसका किस तरह से हो जाएगा derivative. तो इसको हम लिखेंगे देखिए सिक्स ए कॉन्स्टेंट है तो उसको एज इट इज एक्स का derivative, टू बी कॉन्स्टेंट है तो derivative ज़ीरो, यानी कि हमारा रिजल्ट क्या हो गया सिक्स ए। तो इसी तरह से हम जो है derivative फाइंड करेंगे टू और थ्री का। हमारे क्वेश्चंस में टू ऑर्डर का है, लेकिन एग्जाम्पल्स में कई एग्जाम्पल्स हैं हमारे पास थ्री ऑर्डर में, तो उनको इसी तरह से सॉल्व करना है। अब देखिए यहाँ पर ये जो हमने ये लिखा है ये किस तरह से होता है। तो हम सबसे पहले क्या लिखते हैं, d y upon d x. जब हम derivative अगेन करेंगे तो हम इसको लिखेंगे इस तरह से डी अपॉन डी एक्स। तो इसका रिजल्ट क्या होगा, जब हम derivative करेंगे वाई का तो d y upon d x हो जाएगा, फिर इसका भी derivative फिर वो हमारे पास इसके स्क्वायर में बन जाता है इस तरह से। तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, derivative सेकंड ऑर्डर का। तो ये देखिए इस तरह से अब हम जो है अपने क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो देखिए अपनी बुक में सबसे पहले हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन गिवन है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए मैं बताता हूँ आपको। Find the second derivatives of the following functions. तो यहाँ पर हमें क्या कहा गया है कि आपको सेकंड ऑर्डर का derivative फाइंड करना है। यहाँ पर हमारे पास 12 पार्ट्स हैं, एक एक करके देखते हैं कि क्या रिजल्ट रहेगा। सबसे पहले फर्स्ट पार्ट में हमें पावर गिवन है, देखिए फंक्शन गिवन है x की पावर n। तो यहाँ पर जैसे कि हम नॉर्मली derivative में करते हैं, पहले इसको y के इक्वल करेंगे फंक्शन को, तो हमने वही किया। अब derivative करते हैं, y का derivative x के रिस्पेक्ट में dy upon D x, ये तो हमें पता है। अब देखिए पावर आगे पावर कम अप्लाई होगा, x की पावर n है तो हमने वही किया, पावर लिखी हमने आगे, यानी कि n को लिखा हमने आगे, x की पावर हमने कर दी n माइनस वन, तो ये हमारा derivative आ जाता है फर्स्ट ऑर्डर में। अब इसमें हमें क्या कहा गया है, सेकंड ऑर्डर में आपने फाइंड करना है, तो अगेन derivative करेंगे, यानी कि differentiation अगेन हो जाएगा विद रिस्पेक्ट टू एक्स। तो यहाँ पर d y upon d x का derivative, derivative अगेन हो जाएगा, तो यानी कि डी स्क्वायर वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं। और फिर हमारे पास n जो है वो कांस्टेंट है, n हमारे पास क्या है, कांस्टेंट नंबर है, इसलिए इसको हमने लिखा एज इट इज। अब फिर हमने वही अप्लाई करना है, देखिए पावर आगे पावर कम, क्या करनी है, पावर आगे करनी है, पावर कम करनी है, तो हमने क्या लिखेंगे, एन माइनस वन आगे लिखेंगे, पावर आगे कर दी, अब पावर एक्स की कम कर देंगे, तो हम कम भी कर देते हैं n minus one minus one, हम इस तरह करेंगे तो रिजल्ट इसका एन माइनस टू हो जाएगा। इसलिए देखिए यहाँ पर लिखा हमने N minus one into में एक्स की पावर एन माइनस टू। अब इसको सिंप्लीफाई कर लिया हमने, देखिए यहाँ से, तो हमारे पास derivative क्या बन जाएगा, एन इंटू में एन माइनस वन इंटू में एक्स की पावर एन माइनस टू। तो आप एन की इधर कैलकुलेशन सॉल्व भी कर सकते हैं, यानी कि n square minus n into में एक्स की पावर एन माइनस टू हमारा रिजल्ट हो जाएगा। इसी तरह से देखिए अगर हमें थर्ड ऑर्डर का derivative कह दिया जाए इसी क्वेश्चन में, तो हम क्या करते, एन कांस्टेंट है, एन माइनस वन भी कांस्टेंट है, फिर एन माइनस टू को हम आगे करते, पावर आगे करेंगे फिर पावर कम करेंगे, यानी कि x की power n minus two minus one minus three result हो जाएगा। तो यहाँ पर रिजल्ट x की पावर n minus three हो जाएगा। तो यहाँ पर इस तरह से इसका derivative होगा। तो थ्री ऑर्डर का derivative आ जाए तो आपने घबराना नहीं है, नॉर्मली आप derivative करते हैं, आपने वैसे ही derivative करना है, लेकिन चेंज क्या हो जाएगा आपका, एक तो यहाँ पर टू थ्री ये चेंज हो जाएगा, लग जाएगी इन पे पावर, और इस तरह से यहाँ पर अब जो पहले फंक्शन था वो फंक्शन न रहकर दूसरा फंक्शन हो जाएगा। जैसे कि हमारे पास स्टार्टिंग में फंक्शन x की पावर n थी, लेकिन अब फंक्शन ये बन जाएगा तो हम इसका derivative करेंगे। इसी तरह से बाद में फंक्शन ये बन जाएगा तो हम इसका derivative करेंगे। इसके बाद अगर फोर का कह दिया जाए, फोर ऑर्डर का फंक्शन हमारा ये बन जाएगा। आपने घबराने की जरूरत नहीं है, आप आसानी से derivative कर लेंगे। इस तरह से देखिए सेकंड पार्ट हमारे पास गिवन है e की पावर के एक्स, क्या है, e की पावर के एक्स का derivative करना है, तो इसको y के इक्वल हम लेट करेंगे जैसे कि नॉर्मली हम करते हैं, फिर derivative करेंगे differentiating with respect to x। y का derivative x के रिस्पेक्ट में क्या हो जाएगा, एकदम सही d y upon d x, और e की पावर के एक्स का derivative जैसे कि हम e की पावर x का करते हैं सेम वैसे ही, यानी कि पहले एज इट इज आएगा फिर के एक्स का derivative होगा। तो हमने वही लिखा, देखिए e की power k x as it is, k x का derivative क्या हो जाएगा, एकदम सही k हो जाएगा, k कांस्टेंट है इसलिए वो एज इट इज और x का derivative वन हो गया, इसलिए हमारे पास d y upon d x हमारे पास e की पावर के एक्स इंटू में के आ गया। इसी तरह से देखिए नेक्स्ट हमारे पास क्या बन जाएगा, इसमें हमें सेकंड ऑर्डर का derivative फाइंड करना है, तो अगेन derivative करेंगे, यानी कि अगेन हमने derivative किया तो रिजल्ट हमारे पास क्या हो जाएगा, डी स्क्वायर वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वायर हो जाएगा, इक्वल टू क्या हो जाएगा, देखिए अब फंक्शन हमारे पास क्या है, फंक्शन हमारे पास अब ये बन चुका है, तो के इसमें कांस्टेंट है तो हमने के को अलग किया, e की पावर के एक्स अभी हमने derivative किया था, e की पावर के एक्स हो जाएगा और के हमारे पास उसका derivative आ जाएगा। तो यहाँ से हमारे पास रिजल्ट बन जाएगा के इंटू में e की पावर के इंटू में के, यानी कि के एक्स का derivative हम करेंगे तो के हो जाएगा। तो हमने इसकी कैलकुलेशन को सोल्व किया तो हमारे पास के स्क्वायर इंटू में e की पावर के एक्स derivative आ जाएगा सेकंड ऑर्डर में। इसी तरह हम थर्ड ऑर्डर का करेंगे तो क्या रिजल्ट हो जाएगा, के की power two as it is e, e की पावर के एक्स का derivative ई की पावर के एक्स इंटू में के एक्स का derivative के, फिर वहाँ पे के क्यूब इंटू में ई की पावर के बन जाएगा एक्स के साथ में। तो यहाँ पर हमारा derivative इस तरह से हो जाएगा। तो इस तरह से देखिए थर्ड पार्ट हमारे पास गिवन है y इक्वल टू, हमने फंक्शन लेट कर लिया y इक्वल टू और फंक्शन हमें गिवन है log x minus x square, तो इसका derivative करेंगे तो देखिए पावर आगे पावर कम हो जाएगी एक्स स्क्वायर पर और log x का derivative वन अपॉन एक्स होगा। तो हमने वही किया, log x का derivative वन अपॉन एक्स किया और एक्स स्क्वायर का derivative टू एक्स कर दिया और y का derivative d y upon d x हो गया। अब हमें दोबारा derivative करना है क्योंकि क्वेश्चन में बताया गया है आपको सेकंड ऑर्डर का derivative फाइंड करना है। तो फंक्शन आपने ध्यान रखना है one by x minus two x है, तो इसका derivative देखिए अब किस तरह से हो जाएगा। सबसे पहले वन अपॉन एक्स का derivative करेंगे, इसको आप किस तरह से लिखेंगे, सबसे पहले आप लिखेंगे इसको एक्स की पावर माइनस वन, फिर इसकी पावर आगे करेंगे, पावर कम करेंगे माइनस टू, जिससे रिजल्ट यहाँ पर minus one upon x square हो जाएगा और टू एक्स का derivative माइनस टू हो जाएगा, इसलिए हमारे पास रिजल्ट में ये बन गया देखिए माइनस वन अपॉन में एक्स स्क्वायर माइनस टू हो जाएगा। और derivative हमारे पास सेकंड ऑर्डर का था, इसीलिए यहाँ पर देखिए पावर टू हमारे पास आ गई है। तो आपने इस बात पर भी ध्यान रखना है, जो ऑर्डर आपके पास चल रहा है आपने वो नंबर भी इन पर लगाना है, एक बार डी पर और एक बार जो आपके पास जिसके रिस्पेक्ट में कहा गया है एक उस पर। इस तरह से देखिए नेक्स्ट पार्ट हमें गिवन है, फोर्थ पार्ट फंक्शन हमें गिवन है log इंटू में log x, फंक्शन ये गिवन है, y के इक्वल हमने लेट किया, derivative करेंगे y का d y upon d x हो जाएगा x के रिस्पेक्ट में। अब log log x का derivative मैंने आपको बताया हुआ है, log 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 x का derivative किस तरह से होगा। आप सबसे पहले इसको समझेंगे x, तो log x का derivative वन अपॉन एक्स करते हैं और x यहाँ पर log x है, फिर हम x का derivative करते हैं तो log x का derivative वन अपॉन एक्स हो जाएगा। तो हमारे पास derivative आ गया वन अपॉन एक्स इंटू में log x, तो ये हमारा फर्स्ट ऑर्डर का derivative है। इसी तरह से सेकंड ऑर्डर का derivative देखिए क्या हो जाएगा हमारे पास, कि इस पे हम क्या अप्लाई कर सकते हैं, u by we, एकदम सही बता रहे हैं, u by we ही इस पे अप्लाई करेंगे क्योंकि अब हमारे पास फंक्शन ये है। तो यहाँ पर हमने derivative किया सेकंड ऑर्डर के अकॉर्डिंग, तो यहाँ पे डी स्क्वायर वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वायर हो गया इक्वल टू हमारे पास u by we apply करेंगे, v का स्क्वायर, हमने v का स्क्वायर किया, देखिए v ऊपर एज it is लिखा, x का derivative करेंगे, x क्या है वन, वन का derivative जीरो, जिससे ये पूरी टर्म क्या हो जाएगी जीरो हो जाएगी। इसी तरह से फिर हम क्या लिखेंगे, वन को एज इट इज लिखेंगे और x इंटू log x का derivative कर देंगे, तो आपने वही अप्लाई करना है। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास क्या रिजल्ट बन जाएगा, सबसे पहले यहाँ पर हमारे पास ये रिजल्ट तो जीरो बन गया माइनस एज इट इज. अब यहाँ पर हमने u इंटू we लगाया तो u as it is, v का derivative वन अपॉन एक्स, सही है, log x का derivative वन अपॉन एक्स, फिर प्लस x का derivative करते हैं और log x as it is लिखेंगे, यानी कि v को एज इट इज और u का derivative वन, हमारे पास क्या आ जाएगा वन आ जाएगा। अब इसको हमने कैलकुलेशन से सॉल्व किया तो x से x टर्मिनेट हो गया, जिससे result one plus log x आ गया माइनस में और अपॉन में एक्स स्क्वायर इंटू में log x का स्क्वायर हो गया, तो ये हमारा derivative हो जाएगा। इसमें हमने जो है माइनस को सोल्व किया, जिससे दोनों जो है हमारे पास माइनस में आ जाएंगे, यानी कि minus one minus log x. हम कॉमन भी रहने दे सकते हैं, अगर हम कॉमन नहीं रहने देते तो ऐसे भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर दोनों तरह से हमारा जो है Solution कंप्लीट हो जाता है। इसी तरह से नेक्स्ट पार्ट हमें गिवन है fifth part, x square into में ई की पावर टू एक्स। तो इसका derivative सबसे पहले y के इक्वल किया हमने, फिर क्या करेंगे इस पे u into we एकदम सही बता रहे हैं, u into we he apply होगा इस पे, u as it is v का करेंगे derivative plus v as it is u का करेंगे हम derivative. तो देखिए एक्स स्क्वायर को हमने लिखा एज it is और derivative करेंगे हम e की पावर टू एक्स का। तो e की पावर टू एक्स तो हमारे पास एज it is आ जाएगा, जैसे कि हम e की पावर x करते हैं फिर x का derivative करते हैं, तो यहाँ पर x क्या है टू एक्स है, टू एक्स का derivative टू हो गया। इसी तरह से फिर हम करेंगे प्लस और v को लिखेंगे एज it is, तो हमने e की पावर टू एक्स को लिखा एज it is और एक्स स्क्वायर का, एक्स स्क्वायर का derivative क्या हो जाएगा टू एक्स, तो हमने वही लिखा देखिए यहाँ पर टू एक्स। कैलकुलेशन को सॉल्व करेंगे, टू इंटू में एक्स स्क्वायर इंटू ई की power two x plus two x into में ई की पावर टू एक्स। तो यहाँ पर हम दोबारा derivative करेंगे, तो derivative देखिए किस तरह से हो जाएगा। सबसे पहले इस पे अप्लाई करेंगे और उसके बाद इस पे। तो देखिए ई टू इंटू में एक्स स्क्वायर इंटू में ई की पावर टू एक्स, यानी कि एक्स स्क्वायर इंटू में ई की पावर टू एक्स, इसका derivative होगा u into we से। तो हमने वही अप्लाई किया जैसे कि अभी हमने सोल्व किया था, फंक्शन हमें यही गिवन था, एक्स स्क्वायर इंटू में ई की पावर टू एक्स ही हमें गिवन था, तो सेम वैसे ही हमने दोबारा derivative किया, x square as it is, e की पावर टू एक्स का derivative, ई की पावर टू एक्स का derivative ई की पावर टू एक्स इंटू में टू एक्स का derivative टू, प्लस करेंगे ई की power two x as it is x square का derivative टू एक्स हो जाएगा, टू का derivative नहीं होगा, टू हमारे पास कांस्टेंट है इसलिए हमने उसको बाहर लिखा इस तरह से। फिर हम क्या करेंगे दोबारा derivative करेंगे, अब टू एक्स इंटू में ई की पावर टू एक्स है, टू कांस्टेंट है तो फिर उसको एज it is लिखेंगे, एक्स इंटू टू की पावर एक्स है, एक्स इंटू में ई की पावर टू एक्स है तो derivative u into we से ही होगा, तो हमने x को लिखा एज it is, ई की पावर टू एक्स का derivative ई की पावर टू एक्स इंटू में टू हो जाएगा क्योंकि टू एक्स का भी derivative होगा। उसके बाद हम क्या करेंगे x का derivative करेंगे, x का derivative वन रहेगा और e की power two x as it is आ गया। इनकी कैलकुलेशन को आपने सॉल्व करा तो हमारे पास रिजल्ट बन जाएगा यहाँ पर फोर एक्स स्क्वायर इंटू में ई की पावर टू एक्स, इसी तरह से प्लस एट एक्स ई की power two x plus two e की पावर टू एक्स। तो अब देखिए इनमें हमारे पास क्या चीज़ कॉमन है, ई की पावर टू एक्स कॉमन है, तो हमने ई की पावर टू एक्स को कॉमन लिया, रिजल्ट हमारे पास बच जाएगा four x square plus four x plus two. तो यहाँ पर हमने इनकी कैलकुलेशन को सॉल्व किया, यहाँ पर मल्टीप्लाई हो जाएगा दोनों तरफ टू भी, तो हमारे पास इस तरह से रिजल्ट बन जाएगा। फिर इसमें देखेंगे कि हमारे पास क्या चीज़ प्लस होने वाली है, तो यहाँ पर देखिए ये दोनों चीज़ प्लस हो जाएगी, फोर एक्स ई की पावर टू एक्स प्लस होकर एट एक्स ई की पावर टू एक्स हो गया। इस तरह से नेक्स्ट पार्ट है हमें गिवन, देखिए फंक्शन गिवन है x plus two into में ई की पावर टू एक्स, तो इस पे u into we he apply होगा, एकदम सही बताया आपने। और इसको सबसे पहले y के इक्वल हमने लेट कर लिया। अब यहाँ पर u into we apply कर देते हैं, u as it is यानी कि x plus two as it is, e की पावर x का derivative e की पावर x हो जाएगा, प्लस करेंगे e की power x as it is, x का derivative वन, टू का derivative ज़ीरो, इसलिए यहाँ पर हमने लिखा है वन। यहाँ पर derivative फर्स्ट ऑर्डर का था तो इसलिए d y upon d x, इस पर भी आपने ध्यान देना है कि सेकंड ऑर्डर का चल रहा है या फिर फर्स्ट ऑर्डर का। इस तरह से हमारे पास d y upon d x first order में क्या आ जाएगा, एक्स प्लस टू इंटू में ई की पावर एक्स प्लस ई की पावर एक्स, तो इसका derivative होगा सेकंड ऑर्डर में। तो देखिए क्या रिजल्ट हो जाएगा, डी स्क्वेयर वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वेयर। अब यहाँ पर फिर से u into we apply हो जाएगा, अभी हमने सॉल्व किया था, ई की पावर x का यहाँ पर derivative होगा और x plus two as it is. इस तरह से यहाँ पर x plus two का derivative हुआ है और e x as it is आया, और यहाँ पर ई एक्स का derivative ई एक्स ही हमारे पास आएगा। और अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, यहाँ से हमारे पास क्या चीज़ कॉमन आ रही है, तो देखिए यहाँ से हमारे पास e की पावर x, अगर आप ध्यान से देखें हर एक टर्म में हमारे पास गिवन है तो हमने इसको कॉमन ले लिया e की पावर x। फिर हमारे पास जो चीज़ रह गई जैसे कि x plus two plus one और जैसे प्लस वन, इनको सॉल्व कर लिया, इनकी कैलकुलेशन को हमने सॉल्व किया। E की पावर x इंटू में x प्लस फोर हमारे पास सेकेंड ऑर्डर का derivative आ जाएगा, यानी कि d square y upon d x square हमारे पास आ जाएगा e की पावर x इंटू में x प्लस फोर। तो इसी तरह से नेक्स्ट पार्ट हमें गिवन है सेवन्थ पार्ट, x की पावर फोर प्लस x की पावर थ्री प्लस x की power two plus x plus one. तो इसका derivative देखिए किस तरह से होगा। सबसे पहले y के इक्वल हमने लेट किया, इन पे derivative अप्लाई हो जाएगा फर्स्ट ऑर्डर के अकॉर्डिंग, तो d y upon d x, x की पावर फोर का derivative पावर आगे पावर कम यानी कि फोर एक्स क्यूब। इस तरह से थ्री एक्स स्क्वेयर हो जाएगा हमारे पास derivative एक्स क्यूब का, एक्स स्क्वेयर का derivative टू एक्स हो जाएगा, एक्स का derivative वन और वन का derivative ज़ीरो। अब हम इसको और सिंप्लीफाई करेंगे, यानी कि इस पर दोबारा derivative अप्लाई करेंगे। जितना हमारे कहा जाए टू ऑर्डर में करना है, थ्री ऑर्डर में करना है, तो करते रहेंगे हम, फंक्शन चेंज होता रहेगा। अब जो फर्स्ट ऑर्डर का derivative आया वो हमारे पास अब वो फंक्शन बन जाएगा, उसके अकॉर्डिंग हमने derivative करना है। तो यहाँ पर फोर एज इट इज आ जाएगा, कॉन्स्टेंट है, एक्स क्यूब का derivative three x square, power आगे पावर कम। इसी तरह थ्री कॉन्स्टेंट है तो वो as it is x square का derivative टू एक्स, पावर आगे पावर कम, टू कॉन्स्टेंट है, एक्स का derivative वन होगा, वन का derivative ज़ीरो हो जाएगा। इसी तरह से देखिए हमारे पास रिजल्ट आ गया, कैलकुलेशन को हमने सॉल्व किया, देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर रिजल्ट बन जाएगा twelve x square plus six x plus two. इसी तरह से हमारे पास क्या ऑर्डर में चल रहा है, derivative टू ऑर्डर में, तो यहाँ पर ध्यान रखना है d square y upon d x square बनेगा आपके पास। अगर थ्री ऑर्डर में तो क्या लिखेंगे हम उसको, थ्री ऑर्डर में हम इसको इस तरह से लिखेंगे, यानी कि डी क्यूब वाई अपॉन में डी एक्स क्यूब। तो आपने ध्यान रखना है। और derivative आपको पता है, पावर आगे पावर कम, 12 कांस्टेंट है। इसी तरह यहाँ पे six as it is x का derivative और टू का derivative जीरो। अगर थ्री ऑर्डर में कहा जाएगा तो आपने थ्री ऑर्डर का भी ध्यान रखना है कि किस तरह से होगा। फोर ऑर्डर में भी हमें कह सकते हैं कि करना है फाइंड, तो आपने बस इसी तरह से करना है जो मैंने आपको प्रोसेस बताया है। यहाँ पर हम क्या अप्लाई करेंगे, देखिए हमें फंक्शन गिवन है x upon x plus four, ये फंक्शन हमें गिवन है, एट्थ पार्ट है हमारे पास ये क्वेश्चन का। तो इसका derivative y के इक्वल हमने पहले लेट किया, y का derivative x के रिस्पेक्ट में d y upon d x, इस पे u by we apply हो जाएगा। U by we का फॉर्मूला पहले बताइए आप मेरे साथ साथ बताइए, v square v as it is, u का करेंगे derivative minus u as it is v का derivative. एकदम सही बताया आपने, इस तरह से ही हमारे करेंगे इसको सॉल्व। तो हमने वही किया, x प्लस फोर का स्क्वायर, x प्लस फोर ऊपर एज इट इज, यानी कि x क्या, x प्लस फोर हमारे पास क्या है, v है, इसलिए v का स्क्वायर, v ऊपर एज इट इज, u का derivative, u क्या है x, x का derivative one minus x as it is और v का derivative यानी कि x प्लस फोर का derivative वन हो जाएगा। x का derivative वन है और फोर का जीरो। अब इनकी कैलकुलेशन को हमने सॉल्व किया तो यहाँ से x से x कैंसिल आउट हो जाएगा, जिससे result d y upon d x यानी कि फर्स्ट ऑर्डर में derivative हमारे पास Solution देगा फोर अपॉन एक्स प्लस फोर का होल स्क्वायर। अब इसी तरह से दोबारा हम derivative करेंगे सेकंड ऑर्डर के लिए। अब फंक्शन हमारे पास ये है तो इसके अकॉर्डिंग सॉल्व होगा, u by we apply होगा, एकदम सही बताया। तो वापस वही v का स्क्वायर, v ऊपर एज इट इज, अब फोर का derivative, फोर का derivative सही बता रहे हैं, कांस्टेंट है इसलिए यहाँ पर जीरो होगा। फिर हम क्या करेंगे, माइनस u को लिखेंगे एज इट इज, यानी कि हमने लिखा फोर को एज इट इज, इनटू में हम क्या लिखेंगे, इनटू में लिखेंगे एक्स प्लस फोर होल की पावर टू, यानी कि इसका स्क्वायर है, तो इसका पावर आगे पावर कम करके ही सॉल्व होगा। तो पावर हमने आगे की यानी कि टू को लिखा आगे, एक्स प्लस फोर पावर कर दी वन, फिर एक्स प्लस फोर का derivative वन हो जाएगा। कैलकुलेशन को आपने सॉल्व करना है, ये टर्म हमारे पास जीरो बन जाएगी। इनकी कैलकुलेशन को सॉल्व किया, माइनस एट इंटू में एक्स प्लस फोर आ गया और अपॉन में हमारे पास एक्स प्लस फोर होल की पावर फोर हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास फर्स्ट ऑर्डर में derivative क्या था तो एक्स प्लस फोर का स्क्वायर आया था, तो यहाँ पे दोबारा स्क्वायर होगा, इसलिए यहाँ पर पावर फोर बन गई। और अब ध्यान से देखें आप, यहाँ से पावर फोर से हम इसको टर्मिनेट कर सकते हैं और यहाँ पर हमारे पास पावर थ्री बन जाएगी, क्योंकि यहाँ पर पावर क्या है वन है। इसको नीचे लेकर आएंगे, पावर किस में हो जाएगी माइनस में। बेस देखिए सेम है हमारे पास, दोनों बेस यही है, पावर एक में फोर है एक में वन है, और डिवाइड हमारे पास नीचे आया माइनस हो गया, सोल्व किया थ्री आ गया। तो यहाँ पर हमारे पास रिजल्ट सेकंड derivative ऑर्डर में d square y upon में डी एक्स स्क्वायर हो गया, यानी कि माइनस एट अपॉन में एक्स प्लस फोर होल की पावर थ्री। इस तरह से देखिए नेक्स्ट हमारे पास गिवन है फंक्शन, हमें क्या गिवन है देखिए यहाँ पर x प्लस थ्री अपॉन में थ्री एक्स प्लस वन, हमारे पास नाइन्थ पार्ट यही है, एक्स प्लस थ्री अपॉन में थ्री एक्स प्लस वन, इसको वाई के इक्वल हमने लेट किया। अब derivative कर देंगे फर्स्ट ऑर्डर के अकॉर्डिंग, यानी कि d y upon d x. इस पे एकदम सही बताया you by we he apply होगा तो वी का स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि थ्री एक्स प्लस वन का हमने किया स्क्वायर और थ्री एक्स प्लस वन ऊपर लिख देंगे as it is x plus three का derivative, एक्स का derivative वन हो जाएगा और थ्री का derivative जीरो हो जाएगा, तो यहाँ से रिजल्ट हमारे पास वन आ जाएगा। इस तरह से देखिए अब माइनस इसको लिखेंगे, यानी कि यू को लिखेंगे हम as it is x plus three हमने लिखा as it is three x plus one का derivative, थ्री एक्स का derivative थ्री और वन का derivative जीरो, तो रिजल्ट थ्री आ गया। कैलकुलेशन को हमने सोल्व किया, यहाँ से थ्री एक्स से थ्री एक्स टर्मिनेट हो जाएगा और रिजल्ट देखिए minus nine plus one minus eight हो जाएगा और अपॉन में थ्री एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर हमारे पास derivative में आ जाएगा। फर्स्ट ऑर्डर के अकॉर्डिंग ऑर्डर ध्यान रखना है, d y upon d x हमारे पास क्या आ गया, फर्स्ट ऑर्डर का derivative क्या आ गया माइनस एट अपॉन में थ्री एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर। अब हम करेंगे सेकेंड ऑर्डर फाइंड, तो क्या हो जाएगा d square y upon d x square. इस तरह से इस पर फिर हम you by we apply करेंगे, वी का स्क्वायर, अब v हमारे पास three x plus one whole का स्क्वायर हमें गिवन था, इसका भी स्क्वायर होगा, इसलिए यहाँ पर पावर मल्टीप्लाई हो गई, फोर हो गया, प्लस नहीं करना मल्टीप्लाई करना है यहाँ पर। तो यहाँ पर हमारे पास रिजल्ट बन जाएगा फोर। इस तरह से अब क्या करेंगे, इसको ऊपर लिखेंगे एज इट इज, यानी कि थ्री एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर हमने लिखा ऊपर as it is minus eight का derivative जीरो हो जाएगा, कांस्टेंट नंबर है माइनस, अब माइनस एट को एज इट इज लिखना है और derivative three x plus one whole की पावर टू का derivative पावर आगे, यानी कि टू को लिखा आगे, फिर जो हमें x गिवन है यानी कि थ्री एक्स प्लस वन उसकी पावर हमने कर दी कम यानी कि वन, फिर हम थ्री एक्स का derivative करेंगे तो थ्री और वन का derivative जीरो, तो यहाँ पे ये रिजल्ट आ जाएगा। कैलकुलेशन को आपने सॉल्व करना है, तो यहाँ पर हमारे पास रिजल्ट 48 इंटू में three x plus one upon में three x plus one whole की पावर फोर है, तो फिर से वही पावर वन है, यहाँ पे पावर फोर है, तो रिजल्ट क्या रह जाएगा पावर थ्री, एकदम सही। तो हमने वही किया देखिए सेकंड ऑर्डर के derivative में, यानी कि डी स्क्वायर वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वायर हमारे पास क्या आ जाएगा 48 अपॉन में three x plus one whole की पावर थ्री, तो ये हमारा derivative आ जाएगा। इसी तरह से देखिए नेक्स्ट पार्ट हमें गिवन है टेंथ पार्ट, फंक्शन है हमारे पास x प्लस वन अपॉन में ई की पावर एक्स, हमने y फंक्शन लेट किया। अब सबसे पहले derivative फर्स्ट ऑर्डर के अकॉर्डिंग क्या आ जाएगा d y upon d x, जब हम y का derivative करेंगे एकदम सही बता रहे हैं you by we ही इस पे अप्लाई होगा, V क्या करेंगे हम स्क्वायर, यानी कि e की पावर x का कर दिया स्क्वायर। तो यहाँ पर देखिए मल्टीप्लाई किया हमने टू एक्स, इस तरह हमने पहले हमने टू की टू से मल्टीप्लाई की थी। अब हमारे पास क्या आ जाएगा, e की पावर x ऊपर as it is, x plus one का derivative वन हो जाएगा, x का derivative वन, वन का derivative ज़ीरो, तो यहाँ पे वन आ गया। इसी तरह माइनस u को लिखेंगे एज इट इज़, यानी कि x plus one को हमने लिखा एज इट इज़, और e की पावर x का derivative करेंगे तो e की पावर x का derivative e की पावर x इंटू में x का भी derivative होता है वन, इसलिए हमने उसको नहीं लिखा यहाँ पर। अब इनकी कैलकुलेशन को आपने सॉल्व किया तो रिजल्ट देखिए क्या आ जाएगा, हमारे पास e की पावर x से e की पावर x टर्मिनेट हो जाएगा। इसी तरह से हमारे पास जो है क्या रिजल्ट में रह जाएगा, x अपॉन में e की पावर x। अब ये देखिए किस तरह से रहेगा, हमारे पास रिजल्ट बना था e की पावर x, जो रिजल्ट बन चुका है x अपॉन में e की पावर टू एक्स, हमारे पास ये रिजल्ट बना। जब हमने e की पावर x दोनों टर्मिनेट कर दिए, पॉजिटिव नेगेटिव था, फिर हमने क्या हमने क्या किया, e की पावर x जो ऊपर है उसको नीचे लेकर आए, तो रिजल्ट x अपॉन में e की पावर टू एक्स इंटू में e की पावर x माइनस में होगी, base same power add, two x minus x, x बनेगी, यानी कि e की पावर हमने देखी x की है। इस तरह से हमारे पास derivative आ गया फर्स्ट ऑर्डर के according, d y upon d x आ गया माइनस एक्स अपॉन में e की पावर x। अब फंक्शन हमारे पास क्या है, फंक्शन हमारे पास ये है, इसके according derivative u by v ही इस पे अप्लाई करेंगे दोबारा, आपने एकदम सही बता रहे हैं। E की पावर टू एक्स हो जाएगी हमारे पास derivative में, यानी कि हमने v का स्क्वायर किया, यानी कि e की पावर x का स्क्वायर किया तो e की पावर टू एक्स, e की पावर x ऊपर as it is minus x का derivative माइनस वन, माइनस का ध्यान रखना है, माइनस है तो माइनस आएगा, माइनस हमने लिखा एज इट इज़ जो हम करते हैं फॉर्मूला के अकॉर्डिंग। फिर हमने क्या किया, माइनस एक्स को लिखा एज इट इज़, फिर e की पावर x का derivative e की पावर x इंटू में x का derivative वन, कैलकुलेशन को सोल्व करेंगे, रिजल्ट बन जाएगा हमारे पास e की पावर x माइनस में प्लस x इंटू ई की पावर x। अब दोनों में हमारे पास एक चीज़ कॉमन है, वो क्या है, e की पावर x कॉमन है, तो हमने वो कॉमन लिया, जिससे result minus one plus x हुआ और अपॉन में e की पावर टू एक्स, तो हमने वही अप्लाई करना है जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, ऊपर पॉजिटिव है इसको नीचे लेकर आएंगे, माइनस का हो जाएगा minus x plus two x, तो प्लस का एक्स हो जाएगा, यानी कि हमने क्या किया एक्स माइनस वन अपॉन में e की पावर एक्स derivative आ गया, यानी कि सेकंड ऑर्डर का derivative d square y upon में डी एक्स स्क्वायर हमारे पास क्या आ जाएगा, एक्स माइनस वन अपॉन में e की पावर x हमारे पास derivative आ जाएगा। इस इसी तरह से देखिए हमारे पास इलेवंथ पार्ट गिवन है, फंक्शन गिवन है हमें x cube plus one into में log एक्स, हमारे पास यही फंक्शन है x cube plus one into में log एक्स, y के इक्वल हमने लेट किया, derivative करेंगे u इंटू we एकदम सही, पहले u बाई we हुआ था लेकिन अब यहाँ पर u इंटू we ही अप्लाई करेंगे हम, तो क्या रिजल्ट हो जाएगा, X cube plus one upon में log x का derivative हो गया यानी कि वन अपॉन एक्स, तो इसलिए ये अपॉन में आएगा हमारे पास एक्स। अब हम log x को एज इट इज लिखेंगे, एक्स क्यूब का derivative three x square, one का derivative ज़ीरो, हमारे पास यही फॉर्मूला रहता है। देखिए यहाँ पर u as it is, साथ साथ बताइए v का derivative plus v as it is u का derivative, एकदम सही बताया है आपने, इसी को हमने अप्लाई करना है इस पर, तो ये हमारे पास ये रिजल्ट आ गया। कैलकुलेशन को हमने सोल्व किया तो हमारे पास derivative क्या आ गया, d y upon d x first order के according x cube plus one upon में x plus three x square into में log x, हमारे पास ये derivative आ गया फर्स्ट ऑर्डर का। अब ये हमारे पास फंक्शन है, इसके अकॉर्डिंग हमने derivative करना है, तो देखिए क्या आ जाएगा, इस पे u by we apply करेंगे, एकदम सही बता रहे हैं, u by we इस पे अप्लाई हो जाएगा और इस पे u into we apply हो जाएगा, u into we यहाँ पे होगा और u by we हमारे पास यहाँ पे रिजल्ट होगा। तो derivative अप्लाई कर देंगे, v का स्क्वायर यानी कि एक्स स्क्वायर, x ऊपर एज इट इज, जैसे कि हम v को ऊपर एज इट इज करते हैं, एक्स क्यूब प्लस वन का derivative यानी कि u का derivative करते थे, इसलिए एक्स क्यूब का derivative पावर आगे पावर कम थ्री एक्स स्क्वायर, वन का derivative जीरो, फॉर्मूला के अकॉर्डिंग माइनस, फिर हम क्या करेंगे, हम u को लिखेंगे एज इट इज यानी कि एक्स क्यूब प्लस वन को लिखा हमने एज इट इज, एक्स का derivative कर दिया वन यानी कि v का derivative वन। अब हम करेंगे plus three x square as it is, यहाँ पे u into we apply करना है तो u as it is v का derivative log x का derivative one upon x plus करेंगे log x as it is three x square का derivative पावर आगे पावर कम थ्री कॉन्स्टेंट है तो उसको एज इट इज पावर आगे की पावर कम की, तो हमारे पास ये रिजल्ट बन गया, इनटू में वन हो जाएगा एक्स का derivative, सोल्व किया सिक्स एक्स आ गया। कैलकुलेशन को आपने सोल्व करना है तो हमारे पास रिजल्ट देखिए क्या बन जाएगा, इस तरह से आपने इनकी कैलकुलेशन को सोल्व किया तो हमारे पास रिजल्ट बन जाएगा यहाँ पर five x minus one upon x square plus six x into log x हमारे पास रिजल्ट बन जाएगा। तो यहाँ पर हमने जो इनको सोल्व किया, जैसे कि देखिए यहाँ पर इनको एलसीएम लेके हमने सोल्व किया, जिससे यहाँ पर एक्स स्क्वायर इनकी मल्टीप्लाई में आ जाएगा। फिर हमने देखिए यहाँ पे जो क्यूब का प्लस माइनस का होगा उसको प्लस माइनस करना है, यानी कि कैलकुलेशन को हमने यहाँ पे सोल्व किया, ये सिक्स हो जाएगा दोनों प्लस होकर और यहाँ से माइनस हो जाएगा, जिससे यहाँ पर result minus five x cube हो जाएगा। फिर हमने क्या किया, माइनस फाइव एक्स क्यूब ही लिखा, लेकिन उसके बाद हम क्या करेंगे, उसको लिख सकते हैं यहाँ पर हम देखिए फाइव एक्स क्यूब अपॉन में एक्स स्क्वायर। इसी तरह से क्या रिजल्ट हो जाएगा हमारे पास, six x cube into log x है तो six x cube log x upon में एक्स स्क्वायर। इस तरह से अब result minus one upon x square रह जाएगा, तो उसको लिख दीजिए minus one upon x square. तो देखिए हमने वही लिखा है यहाँ पर, इसकी सोल्व की तो यहाँ से एक्स कट जाएगा और इस तरह से यहाँ से हमारे पास क्यूब कट जाएगी। तो यहाँ पर रिजल्ट देखिए फाइव एक्स जो मैंने आपको आपको बताया सोल्व करने के बाद फाइव एक्स फाइव एक्स आ गया था। इस तरह से यहाँ पर minus one upon x square six x into log x हमारे पास रिजल्ट आ गया। तो इस तरह से हमने इनके कैलकुलेशन को सोल्व किया है। तो यहाँ पर देखिए कैलकुलेशन को आपने ध्यान से सोल्व करना है। इसी तरह से देखिए नेक्स्ट पार्ट हमें गिवन है ट्वेल्थ पार्ट।
फंक्शन गिवन है log e की पावर हमें गिवन है, देखिए e की पावर x है इंटू में x की पावर फोर अपॉन में हमें गिवन है x plus one whole की पावर थ्री। फंक्शन हमें ये गिवन है, इससे मैंने इसको ये कन्वर्ट कर कर लिखा है। देखिए किस तरह से किया, मैंने आपको बताया था पिछली एक्सरसाइज में हमें किसकी ज़रूरत पड़ती है, लॉग की ज़रूरत पड़ती है, लॉग की प्रॉपर्टीज़ हमें आनी चाहिए, तो उसके अकॉर्डिंग ही हमने इसको लिखा है। 5.4 में मैंने आपको प्रॉपर्टीज़ बताई थी। तो यहाँ पर रिजल्ट हमारे पास log a by b होगा, तो क्या लिखते हैं, log a minus log b, हम यही लिखते हैं, तो हमने वही किया। देखिए log a minus log b, अब क्या होगा, log a into b, देखिए यहाँ पर log a plus log b, हमने वही किया log a plus log b। देखिए जो मैंने आपको तीन प्रॉपर्टीज़ बताई थी उसी के अकॉर्डिंग हमने इसको पहले सिंप्लीफाई किया, तो हमने जो इसको सिंप्लीफाई कर कर लिखा यहाँ पर log a minus log b हो गया, फिर यहाँ पर देखिए log a plus b हो जाएगा, log a plus log b, और ये हमारे पास एज it is. फिर हमने इस पर फिर दोबारा प्रॉपर्टी लगाई, देखिए यहाँ पर ये कौन सी प्रॉपर्टी है, यहाँ पर हमने लगाई है log m की पावर n, तो इसलिए यहाँ पर हमारे पास ये रिजल्ट बना। यहाँ पर हम पहले ही लगा चुके हैं, पावर आगे कर दी थी, तो इससे हमारे पास ये रिजल्ट बन गया। अब इन पे देखिए हम derivative करेंगे, log e का रिजल्ट हमारे पास वन रहता है, तो यहाँ पर फंक्शन बन जाएगा x plus four log x, इस तरह से minus three log x plus one, तो ये derivative सेम, ये जो रिजल्ट है हमारे पास सेम आ जाएगा। अब हम derivative कर देते हैं, x का derivative वन एकदम सही होगा, फोर log x का derivative फोर कांस्टेंट है तो as it is, log x का derivative वन अपॉन एक्स, तो यहाँ इसलिए यहाँ पर x upon में आया है, माइनस थ्री कॉन्स्टेंट है तो उसको as it is, log x plus one का derivative one upon x plus one हो जाएगा, और x प्लस वन का derivative इंटू में होगा, जिससे रिजल्ट यहाँ पर इंटू वन हो जाएगा, यानी कि x का derivative वन है और वन का derivative ज़ीरो है। तो हमारे पास ये फर्स्ट ऑर्डर के अकॉर्डिंग आया, तो आपने ध्यान रखा, इसलिए हमारे हमने यहाँ पर लिखा है d y upon d x, ये किसके इक्वल हो जाएगा, one plus four upon x minus three upon x plus one. इसी तरह से सेकेंड ऑर्डर का derivative फाइंड करेंगे, तो ये हमारे पास क्या है, फंक्शन है, वन का derivative ज़ीरो, फोर कॉन्स्टेंट है तो उसको एज it is. अब वन अपॉन एक्स का derivative मैंने आपको बहुत बार सिखाया हुआ है, तो हम क्या करते थे, माइनस को ऊपर लेकर जाते थे, पावर पावर आगे पावर कम, इसलिए यहाँ पर हमारे पास एक्स स्क्वायर हो जाएगा। आप इसको ध्यान भी रखें, वन अपॉन एक्स जब भी आपके पास आएगा आपने क्या करना है, माइनस करनी करनी है, और जो आपके पास पावर में है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर पावर प्लस कर कर लिख दी, इसलिए यहाँ पर माइनस फोर अपॉन में एक्स स्क्वायर हो गया, फोर कॉन्स्टेंट था इसलिए फोर रह गया। अब यहाँ पर हमने इस पर क्या अप्लाई करना है, you by we. तो देखिए you by we किस तरह से अप्लाई हो जाएगा।
U by V apply होगा। तो देखिए क्या करेंगे, v का स्क्वायर करेंगे, v ऊपर as it is derivative u का यानी कि माइनस थ्री का derivative zero, minus three as it is और x प्लस वन का derivative वन हो जाएगा। आपने इनको सिंप्लीफाई किया, रिजल्ट हमारे पास यहाँ पे ज़ीरो और ये माइनस थ्री और यहाँ पर भी माइनस है तो इसलिए ये प्लस हो गया। अब हमारे पास रिजल्ट बन जाएगा माइनस फोर अपॉन में x square plus three upon में एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर और derivative सेकंड ऑर्डर का है इसलिए यहाँ पर डी स्क्वायर वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो इस तरह देखिए हमने 5.9 एक्सरसाइज का फर्स्ट सम कंप्लीट कर लिया है। बाकी के जो नेक्स्ट सम है वो हम अगली Video में करेंगे, यानी कि टू टू सेवन सम जो है वो हम अगली Video में करेंगे। अगर आपको Video अच्छी लगे तो Video को लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना ताकि आपको business mathematics से रिलेटेड नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएँ।